नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल success place में। इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके क्वेश्चन आंसर राउंड 2 का। इसमें आपके जो इंपॉर्टेंट सवाल है उसके हम जवाब देंगे। चलिए तो इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आपके मन में बहुत सारे सवाल आते होंगे स्टॉक मार्केट से रिलेटेड बहुत सारे सवाल, तो उनके सारे सवालों में से कुछ सवाल जरूर सॉल्व हो जाएंगे इस वीडियो में। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और सारे सवालों के जवाब आप जान पाएंगे और साथ ही साथ अपने दोस्तों को भी शेयर करना है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो। दोस्तों सबसे पहला है टाइकोटेक, देख सकते हैं बोल रहा है are you helping to make portfolio। तो यहाँ पर हम पोर्टफोलियो हेल्प करते हैं लेकिन आपको इनडायरेक्ट रूप से करते हैं। आपको अच्छे अच्छे स्टॉक्स पिक करके बताते हैं कौन से स्टॉक्स ऐसे हैं जो कि आपको रेगुलर बोनस देते हैं, कौन से वैसे स्टॉक्स हैं जो आगे ग्रोथ हो सकता है, कौन से ऐसे सेक्टर है जिसमें आगे ग्रोथ हो सकता है। तो इस तरह से हम आपको अच्छे अच्छे स्टॉक्स बताते जाते हैं। तो उसमें से आपको जो भी स्टॉक पसंद आता है आपको खुद थोड़ा सा अपना भी रिसर्च कर लेना है, फिर आपको पोर्टफोलियो बनाना है। और जैसे 5 लाख रुपये का पोर्टफोलियो कैसे बनाए, इस तरह के भी हम वीडियो बनाते हैं, तो उससे भी आप हेल्प ले सकते हैं। और अपना पोर्टफोलियो आप अपने इंटरेस्ट के अनुसार, आपको bonusshare वाला लेना है, डिविडेंड वाला स्टॉक्स लेना है या ग्रोथ वाला स्टॉक्स लेना है, या तीनों मतलब डिविडेंड भी हो ग्रोथ भी हो और जो अच्छे स्टॉक्स है डिविडेंड भी देता हो तो वैसे स्टॉक्स लेना है तो वो भी आपको यहाँ पर मिलेगा। मतलब यहाँ हर तरह के स्टॉक्स आपको मिलते हैं, उसमें से आपको चुनना है कि कौन सा स्टॉक्स आपके पोर्टफोलियो के लिए सही होगा। तो हम इनडायरेक्ट रूप से आपको मदद करते हैं पोर्टफोलियो बनाने में। उसके बाद कह रहा है what a video and choice excellent। तो ये बहुत ही हमारे वीडियो को अप्रिशिएट किया है। हमने जो ब्लू चिप स्टॉक्स बताया था जिस पे आगे ग्रोथ हो सकता है, मतलब जिस पे गिरावट वाले मार्केट में आपको खरीदारी करनी चाहिए, तो उस पर इन्होंने कमेंट किया है कि what a video and choice excellent। उसके बाद अगला है what a video and choice excellent, यही देख सकते हैं। उसमें ये मतलब टॉपिक छूट गया था, तो यही वीडियो है जिसमें देख सकते हैं कि हमने blue chip multibagger stocks के बारे में बताया है जो कि आपको गिरावट वाले मार्केट में खरीदना चाहिए, इस पर इन्होंने कमेंट किया है। तो चलिए बहुत ही बहुत thank you Ramesh Shah ji. उसके बाद अगला है हमारा मोहित अली, करा गुड एनालिसिस। तो जो पिछला हमारा एपिसोड 1 था क्वेश्चन आंसर राउंड का, उसमें उन्होंने सारे सवालों के जो जवाब हमने दिए थे आपके, उस पर इन्होंने कमेंट किया है गुड एनालिसिस। चलिए तो इनका कुछ खास जो है कमेंट नहीं था। उसके बाद ये बोल रहे हैं लक्ष्मण कह रहा है गुड इन्फॉर्मेशन। तो ये पहले राउंड में वाले वीडियो में भी आ चुके थे। तो देख सकते हैं ब्लू चिप multibagger stocks, इसको काफ़ी लोगों ने अप्रिशिएट किया है। तो आप भी जाइए ऐसे ऐसे वीडियो को देखिए और यहाँ से स्टॉक को चूज करके अपना पोर्टफोलियो बनाइए। तो हम आपके पोर्टफोलियो को बनाने में इनडायरेक्ट रूप से काफ़ी मदद करते हैं। उसके बाद ये कह रहे हैं good research keep it up। तो यहाँ पर देखते हैं जो अच्छे मल्टीबैगर स्टॉक्स है जो आपको आगे बोनस दे सकते हैं, तो उस पर भी देखते हैं काफ़ी अप्रिसिएशन मिला है। तो हम ऐसे क्वेश्चन आंसर जो पूछे हैं, मतलब कुछ जो जवाब किए हैं उनके कमेंट को पिक करते हैं, लेकिन दो चार कमेंट जो है बीच में जो पिक हो गए हैं दूसरे भी, तो यहाँ पर देखते हैं फिर से आ गया, क्या अभी इन्फोसिस में इन्वेस्ट कर सकते हैं? तो इन्होंने पूछा है कि क्या इन्फोसिस में इन्वेस्ट कर सकता हूं, तो बिल्कुल आप इन्वेस्ट कर सकते हैं इन्फोसिस में। अभी हमने इसको बताया था तो बहुत सारे लोगों ने 650 के रुपये पे लिया, किसी ने 600 पे लिया, एक तो कमेंट किया कि हम 550 पे लिए, आप बताए थे उसके बाद, और कई बार लोगों ने कमेंट किया हम 700 पे लिए। जिन्होंने भी लिया इन्फोसिस में सब जो है प्रॉफिट में है, क्योंकि इन्फोसिस अभी 660 रुपया जा 760 रुपये जा चुका है, 760 समझ सकते हैं। जिन्होंने 550 पे लिया, जिन्होंने 600 पे लिया, 650 पे लिया, 700 पे लिया, सब के सब प्रॉफिट में है। तो आप समझ सकते हैं इन्फोसिस कितना बेहतरीन रिटर्न उनको एक मंथ में दे चुका है। मात्र 1 से 2 महीने में हमने पीछे 2 महीने से ही लगातार रिकमेंड किया है इन्फोसिस को बाय करने का। अब आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करेंगे, प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं तो आप उसमें प्रॉफिट बुक कर लेंगे। आपको जो इन्वेस्ट करना है तो थोड़ा सा इसमें गिरावट होने दे, करेक्शन होने दे, तब जाके करें। अभी इन्फोसिस अपने जो 52 वीक हाई है उसके आसपास जा चुका है, तो थोड़ा सा वेट कर लें। उसके बाद कह रहा है मनी कंट्रोल में किधर मिलता है ये डिटेल, जो हमारा रेगुलर बोनस देखते हैं और कौन से मेन्यू क्लिक करना पड़ता है। तो जो मनी कंट्रोल है उसमें से आपको जैसे जो भी स्टॉक्स देखना है, जैसे TCS देखना है, TCS उसमें आपको टाइप करना है, सर्च करना है। जैसे खुल जाएगा तो इसमें आपको जाना है कारपोरेट एक्शन में। किसमें जाना है? कारपोरेट एक्शन में। जब कारपोरेट एक्शन में जाएंगे तो यहाँ पर डिविडेंड का ऑप्शन आएगा, बोनस का ऑप्शन आएगा, उसके बाद स्प्लिट का ऑप्शन आएगा। तो इसी में से आपको बोनस में जाकर bonusshare देखना है, स्प्लिट में जाके स्प्लिट वाला शेयर देखना है। तो ये है था इन्फॉर्मेशन कि कैसे आपको देखना है। उसके बाद कह रहा है sir please small cap stock list दिखाइए जिसका डेप्ट 0 है, कैश रिच अच्छा, जैसा GMP folder, जैसे P folder लिखा है, P Pfizer होगा ना, उसके बाद एल्काइल एमिनोज, तो इस तरह के जो भी स्टॉक्स है वो आपको बताइए। तो निश्चित है अगले स्टॉक्स में हम कवर करने की कोशिश करेंगे जो स्मॉल कैप स्टॉक है, जो कि डेप्ट फ्री स्टॉक्स है और जो आपको बोनस आगे दे सकता है, तो वैसे स्टॉक्स को हम कवर करेंगे अगले वीडियो में। तो लगातार चैनल के साथ बने रहिए। तो ये क्वेश्चन था हमारा प्रभास दास का, और ये क्वेश्चन जो था हमारा मनी कंट्रोल का, ये था। ये क्वेश्चन था हमारा धर्मरंजन टीके का, धर्मरंजन टीके का। तो इस तरह से जो भी है। उसके बाद इन्फोसिस का क्वेश्चन था बलवंत सिंह का। तो थोड़ा नाम लेने में हम भूल जाते हैं, तो आप नाम यहाँ पर पढ़ सकते हैं जिनका भी ये क्वेश्चन है। उसके बाद धर्मरंजन टीके फिर से एक क्वेश्चन पूछते हैं, मुझे मदरसन सुमी के बारे में बताइए प्लीज़। आपका पुराना एक महीने का पहले का वीडियो में आपने एक्सप्लेन किया था, कैसे मदरसन सुमी और इन्फोसिस ने शुरू से 2018 के बोनस बताया था, उसमें 2019 के बारे में आपने बोनस सोचा था। मुझे ये बताइए कि आप 2019 का बोनस कब देगा। मदरसन सुमी का AGM 30/6/2020 को हुआ था, सही है। तो ये कंपनी कौन बोनस डिक्लेयर करेगा? बोनस डिक्लेयर करने के बाद अगर शेयर लेंगे तो बोनस मिलेगा या नहीं? तो बोनस डिक्लेयर करने के बाद आप अगर एक्स बोनस से पहले लेते हैं, एक्स बोनस होता है कि इस डेट के पास अगर आपने शेयर खरीद लिया है इस डेट से पहले, एक्स मतलब पहले, तो एक्स डेट जैसे आपको 3 जनवरी है तो 2 जनवरी तक आपने शेयर खरीदा तो आपको मिलेगा बोनस, नहीं तो नहीं मिलेगा। लेकिन बोनस जो होता है वो लॉन्ग टर्म में बेनिफिट करता है, ना कि जब बोनस का न्यूज़ आए तब आप खरीदें। आपको पहले से जो स्टॉक में लगता है आगे ग्रोथ है उस स्टॉक में जिसमें ग्रोथ हो, जिसमें क्या हो ग्रोथ हो, जिसके मैनेजमेंट अच्छा हो, जिसका बिजनेस अच्छा हो, तो उसमें इन्वेस्ट करें। वो कंपनी खुद ब खुद बोनस देगी, तब आपको बेनिफिट होगा, ना कि एक्स बोनस डेट से पहले आप बाय करते हैं तो उससे कोई बेनिफिट्स नहीं होगा, क्योंकि प्राइस जो है उसी रेशियो में, जो करंट मार्केट प्राइस होगा उसी रेशियो में कम हो जाएगा, तो खास फायदा नहीं होने वाला है। लॉन्ग टर्म में बेनिफिट होता है। उसके बाद श्वेता बोल रहे हैं, at what price should I sell Lupin bought 866 in 8 November 2017। तो अगर आपने इस समय बाय किया 2017 में, अभी सेल करना चाहते हैं तो अगर आप अभी प्रॉफिट में सेल कर सकते हैं, नहीं तो आप लॉन्ग टर्म के लिए अगर बाय किए हैं तो आप होल्ड कीजिए, क्योंकि आने वाले 2-3 साल तक हो सकता है फार्मा स्टॉक्स परफॉर्म करे। तो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए बाय किए हैं तो होल्ड कीजिए, अगर शॉर्ट टर्म के लिए किए हैं तो अभी जो लुपिन है वो 900 के ऊपर जा चुका था, तो वहाँ से आप प्रॉफिट बुक कर सकते थे। तो इसमें अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए हैं तो लॉन्ग टर्म में बने रहिए, क्योंकि काफ़ी बेहतरीन स्टॉक्स है लुपिन। उसके बाद प्रेरक पटेल है, करा we are interested to know which companies are going to give bonus share. हमें जानने में मतलब ये रुचि रखते हैं कौन सा share bonus share देने जा रहा है। तो ये तो जैसे जैसे मतलब आएगा हम इन्फॉर्मेशन आपको देते रहेंगे। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि bonus share से हम एक मल्टीबैगर रिटर्न कमाएं, तो आप अच्छे जो स्टॉक्स है जिसमें ग्रोथ हो, जो ग्रोथ पर ध्यान देता हो, तो वो क्या करेगा, अपने सरप्लस मनी को लगातार यूज करेगा। कंपनी डेप्ट जीरो होना चाहिए, मतलब डेप्ट फ्री होना चाहिए। तो वो कंपनी आपको लगातार रेगुलर इंटरवल पर जैसे जैसे उसमें ग्रोथ होता है तो स्टॉक भी लगातार ग्रो करेगा, तो वो कंपनी आपको बोनस देगा, तो उससे आपको बेनिफिट्स होगा। तब आपको हम जो न्यूज़ देते रहेंगे bonus share आने वाला है, तो उसमें आपकी कंपनीज आएगी कब बोनस दे रही, तो उससे आपको बेनिफिट्स होगा। तो ये न्यूज़ हम लगातार आपको देते रहेंगे, लेकिन bonus share लॉन्ग टर्म में ज़्यादा बेनिफिट करता है। उसके बाद इनका कम्प्लीमेंट है good explanation and good information. तो देख सकते हैं इस वीडियो को काफ़ी लोगों ने अप्रिशिएट किया है, blue chip multibagger stocks. तो ये इन वीडियोज को जाकर देखिए कि आपको गिरावट वाले मार्केट में कौन से स्टॉक्स बाय करने चाहिए।
उसके बाद है सर क्या wipro की लॉन्ग टर्म के लिए 20 इयर्स कैसा होगा? तो कह रहा है wipro अगर हम लेते हैं 20 साल के लिए लॉन्ग टर्म के लिए तो कैसा रहेगा? तो 20 साल के लिए wipro अभी भी बाय करते हैं तो हो सकता है वो अच्छा बेहतर रिटर्न दे। सैयद अलीम साहब को कहते हैं कि 20 साल के लिए wipro के ले लें तो बिल्कुल अच्छा है। आप आगे आपको देखते रहना है कि wipro में ग्रोथ है या नहीं है। जब तक wipro में ग्रोथ रहता है, कंपनी ग्रो करती है तो निश्चित है आपको काफ़ी बेहतर रिटर्न देंगे। पीछे का जो कम्प्लीमेंट था गुड एक्सप्रेशन गुड इन्फॉर्मेशन वो भीमसेन का था। तो चलिए सारे आदमियों को जो भी है बहुत ही अच्छा। उसके बाद प्रियंका तो कह रहा है सर लॉन्ग टाइम के लिए कौन कौन स्टॉक बेस्ट है, इसके लिए एक वीडियो बनाइए। लॉन्ग टर्म के लिए कौन कौन से बेस्ट है तो हम लगातार वीडियो बनाते रहते हैं, आप चैनल पे जाकर देख सकते हैं। हम बताते रहते हैं कि आगे आने वाले किस कंपनी में ग्रोथ है, कौन सा कंपनी आपको लॉन्ग टर्म में एक मल्टी बैगर रिटर्न दे सकता है, तो आप उन कंपनियों में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो इस पर हम वीडियो लगातार बनाते रहते हैं कि कौन सा blue chip company long term के लिए आपके multi bagger return, mid cap company, small cap company, तो सारे बनाते रहते हैं वीडियो, आप लगातार देखते रहिए। उसके बाद कटरिया कह रहे हैं wipro ले सकता हूँ। निश्चित आप wipro ले सकते हैं, जैसे आपको नीचे वाले प्राइस में मिलता है, करेक्शन वाले मार्केट में मिलता है, तो उस समय wipro आप ज़रूर ले सकते हैं। बस कंपनी wipro में भी आगे बोला जा रहा है, ऐसा हम भी देख रहे हैं कि मैनेजमेंट का भी कमेंट है कि आप wipro में भी आगे ग्रोथ और बचा हुआ है, तो ऐसे में wipro और अच्छा एक मल्टीबैगर रिटर्न आपको आगे भी दे सकता है, तो निश्चित है wipro बाय कर सकते हैं। उसके बाद कह रहा है सर संजय सर, ये इनका नाम है संजय सर, कह रहा है sir I want to invest 5 lakh for long term, please make a portfolio of investment plan and say in which level of Nifty I have to buy, please say thank you sir. तो कौन सा लेवल पे निफ्टी तो अभी 11,000 भी जा सकता है, ऐसा अनुमान है कि 11,000 भी ये टच कर सकता है और प्रोबेबिलिटी है और 9,000 भी आ सकता है। तो आप 9,000 पे जब निफ्टी आ जाए तो ज़रूर इन्वेस्ट करें। अगर 11,000 जा रहा है निफ्टी तो अभी थोड़ा वेट कर लें। तो निफ्टी किस लेवल पे जाएगा इसका कोई गारंटी नहीं है, तो लेकिन जैसे करेक्शन आता है निफ्टी में, कभी भी थोड़ा सा लंबा करेक्शन आता है तो आप उस समय ज़रूर इन्वेस्ट करें। और 5 लाख जैसे आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आगे आने वाले समय में जो हमारा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है उसमें बूम आ सकता है, IT sector के कुछ स्टॉक्स ले लें, कुछ फार्मा में 2-3 साल परफॉर्मेंस आ सकती है। उसके बाद जो है आप स्पेशलिटी केमिकल सेक्टर से कुछ ले लें, एग्रीकल्चर सेक्टर आगे जो है थोड़ा बूम करने वाला है तो उससे रिलेटेड कोई कंपनी ले लें। तो आपको हर कंपनी में डाइवर्सिफाई कर देना है कि हर सेक्टर से 1-2 लीडर स्टॉक्स ले लिए। तो ऐसे ही गिरावट वाले मार्केट में आपको इन्वेस्ट करना है, जिसके रिलेटेड वीडियो मैं लगातार बनाता रहता हूं, आप उसको देखते रहें, लगातार आपको इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा।
उसके बाद कह रहा है सर bonusshare मिलने से CMP current market price भी उसी रेशियो में कम हो जाता है, फिर फ़ायदा कैसे हो सकता है? तो कह रहा है कि करंट मार्केट प्राइस जो है उस समय उसी रेशियो में कम हो जाता है, तो bonusshare जो है शॉर्ट टर्म में कोई बेनिफिट नहीं करता है, ये लॉन्ग टर्म के लिए होता है। मतलब एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट होता है। जैसे शेयर का प्राइस 100 रुपीज़ है, अब ये कट करके मतलब घट करके करंट मार्केट प्राइस के अनुसार, मतलब जब बोनस दिया ये घट करके अगर 50 रुपया हो जाता है तो एक साइकोलॉजी बन जाता है कि इस शेयर का प्राइस हमें कम दामों में मिल रहा है, तो कम रेट में मिल रहा है, तो उसमें जो छोटे छोटे इन्वेस्टर हैं उसका इंटरेस्ट बढ़ता है। अगर कंपनी में आगे ग्रोथ है तो कंपनी जैसे प्रॉफिट बहुत ही अच्छा दिखाती है, आगे ग्रोथ दिखाती है, तो निश्चित है ये कंपनी का शेयर प्राइस फिर से 50 से बढ़ के 100 हो जाए। तो आपके पास तो 2 शेयर हो गया, अगर ये 100% रिटर्न देगा, आपके पास 202 शेयर है तो आपका कितना हो जाएगा 200% रिटर्न। तो ये शॉर्ट टर्म में इसका एक्सप्लेनेशन था, डिटेल में हम एक वीडियो में बताएंगे कि bonusshare कैसे फ़ायदा देता है। तो bonusshare एक साइकोलॉजिकल सबसे पहले इफेक्ट डालता है। अगर ग्रोथ है कंपनी में तो उस कंपनी के शेयर जो है काफ़ी सस्ते हो जाते हैं, जिससे अधिक से अधिक इन्वेस्टर उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। छोटे छोटे जो रिटेल इन्वेस्टर भी है वो भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगला है ऑन टाइम एजुकेशन, करा you provide deep knowledge for stock investment. चलिए बहुत अच्छा, thank you. उसके बाद ऑल इन है, ऑल इन इनका नाम ही ऑल इन है चैनल का। कह रहा है 10,000 RS में 1 वीक के लिए कौन सा स्टॉक लें। 1 वीक के लिए कोई स्टॉक हम रिकमेंड नहीं करते हैं। और यहाँ पर लॉन्ग टर्म की बात होती है कि आप लॉन्ग टर्म के लिए कौन सा स्टॉक ले सकते हैं। ऐसे 10,000 है आपके पास, 1 वीक के लिए लेना है तो आप कोई भी स्टॉक ले सकते हैं जो आपका इच्छा करे, जिसमें देखिएगा आगे ग्रोथ हो वह उसी स्टॉक में लीजिएगा। साथ ही साथ जो निफ्टी 50 में हो, निफ्टी 50 के बाहर के स्टॉक 1 वीक के लिए ना लें, क्योंकि आप ट्रैप हो सकते हैं। अगर करेक्शन ज़्यादा आ गया तो फिर वो रिकवर नहीं कर पाएगा अपने प्राइस को। उसके बाद कह रहा है सर बोनस मिलने से उस जो CMP उसी रेशियो में कम हो जाता है, तो please explain in another video. तो इनका क्वेश्चन पहले भी हम शामिल कर लिए हैं। उसके बाद कह रहा है मनीष दास, कह रहा है स्टॉक स्प्लिट होने से पहले अगर मैं बाय करूँ तो मुझे फ़ायदा होगा। आपको शेयर तो मल्टीप्लाई हो जाएगा उसका फ़ायदा होगा, लेकिन आपका जो रिटर्न होगा वो फ़ायदा नहीं होगा। आपका शेयर में फ़ायदा हो जाएगा। अगर आपने स्प्लिट से पहले 10 शेयर फ़ायदा किए लिया है तो 20 शेयर हो जाएगा, लेकिन आपका जो 10,000 अमाउंट उसमें लगा है तो ये अमाउंट उतना ही रहेगा। मतलब आपको प्रॉफिट कुछ नहीं होने वाला, सिर्फ नंबर ऑफ शेयर आपका उतना टाइम्स मल्टीप्लाई हो जाएगा जिस रेशियो में स्टॉक स्प्लिट होगा।
उसके बाद है हमारा 1RS का, उनके पास दूसरा क्वेश्चन है इनका मनीष दास का, 1RS का स्टॉक मैं खरीद के रखा हूँ, अगर कंपनी बंद हो जाता है तो मेरा पैसा का क्या होगा? अगर कंपनी बंद हो जाता है तो मेरे पैसा का क्या होगा, ये बता रहा है। ये मतलब ये पूछ रहे हैं कि कंपनी बंद हो जाती है तो इनके पैसा का क्या होगा। तो जब कंपनी बंद हो जाएगी तो आपका पैसा भी डूब जाएगा, क्योंकि स्टॉक मार्केट में जो कंपनी लिस्टेड है वो कंपनी ही नहीं रहेगी, तो स्टॉक का प्राइस जो है धीरे धीरे जीरो हो जाएगा और आपका भी रुपया सारा का सारा बर्बाद हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल लगा हो। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपका क्वेश्चन शामिल किया जाए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगले वीडियो में जब भी हम एपिसोड 3 लेकर आएंगे या कोई भी वीडियो लेकर आते हैं, जब भी आप वीडियो देख रहे हैं तो अगला जो वीडियो हमारा होगा, एपिसोड होगा, उसमें आपके क्वेश्चन को शामिल किया जाएगा। इसके लिए आपको कमेंट करना है हच success place लगा करके। अगर आप चाहते हैं आपका क्वेश्चन शामिल किया जाए अगले बार से तो आपको हच success place लगाना है, मतलब हच लगा देना है चैनल के नाम के पहले, फिर अपना क्वेश्चन लिख देना है। उम्मीद करते हैं वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल के बेल आइकन को दबा लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।